नमस्कार। एवं आप सभी मेरे प्रिय वाल्लभीय वैष्णव जनों को, पुष्टिमार्गीय दैवी जनों को, आस्तिक धार्मिक सनातन धर्मावलंबियों को भगवत स्मरण सहित सुस्वागतम। आप सभी का खूब खूब स्वागत है हमारी इस साधनदीपिका के सत्संग सत्र में। और विशेष करके हम आ, क्योंकि आज थोड़ा हमने लेट मंगलाचरण किया है तो बस जल्दी ग्रंथ में हम प्रवेश करें। कल से हमने एक हमारे साधक को, उपासक को स्नान करके खड़ा कर दिया है, उसको वस्त्र पहनाना अभी बाकी है, तो हम क्यों ना अब तुरंत उसको कपड़े पहनाएं ताकि वो भगवत सेवा में जल्दी जा सके। तो अब जिस दैवी जीव की भगवदीय वैष्णव की कल्पना है, अगर हम सब अपने आप को उस जगह पे रख के विचारें तो हमको सेवा का आनंद मिलेगा। क्या प्रकार से हमको सेवा करने का उपदेश, सेवा करने की आज्ञा, सेवा करने का आग्रह, एक मीठा मीठा आग्रह भी आचार्य हमसे कर रहे हैं कि हमको प्रभु की सेवा में तत्पर रहना चाहिए। देखो, समाज की सेवा, परिवार की सेवा तो हम अपरिहार्य दृष्टि से करते ही रहते हैं, उसके लिए प्रयत्न नहीं करना पड़ता। परिवार और समाज हमसे अपने आप ही अपनी सेवाएं ले लेता है। क्यों? क्योंकि हम समाज में रहते हैं, समाज के साथ जीते हैं, सामाजिक कर्तव्यों को भी हम अपना निज धर्म मानते हैं। तो सनातन धर्म में विशेष करके जो गृहस्थ धर्म में आए हैं, ऐसों को ये उपदेश नहीं करना पड़ता है कि परिवार की सेवा करो, माता पिता की सेवा करो, पत्नी की सेवा करो, पुत्र पौत्रों की सेवा करो। वो तो मनुष्य यावत जीवम अपना धर्म समझ के या यूं समझ के कि अब ये ये सब जुड़ी गए हैं मुझसे, या मेरा ही ये सब आ, मेरे ही अहंकार और ममत्व का विस्तार है, तो मुझे तो इसको साधना ही है। ऐसी कोई भी अच्छी भावना से, मैं तो कहूंगा सद्भावना से व्यक्ति अपने सपरि सपरिवार ससामाजिक कर्तव्यों को निर्वहन कर ही देता है, निर्वाह करता ही है। लेकिन जो वस्तु रह जाती है उससे वो है वो है परमात्मा का भजन। परमात्मा के भजन की तो सर्वदा उसको कहीं न कहीं से सत्प्रेरणा प्राप्त हो, सत्संग प्राप्त हो और साथ में उसके आ, सुफल अर्थात पुण्य उदित हो, तब जाकर ही उसका चित्त, उसकी बुद्धि, उसका मन और उसका शरीर, साथ में उसका धन परमात्मा में लग पाता है। आज कितने ही लोग पूछते हैं कि क्या हमारे द्वारा की हुई सेवा प्रभु तक पहुंचती है, क्या हम ठाकुर जी के लिए जो सेवा करते हैं, क्या जो भी पदार्थ हम आध्यात्मिक आदि दैविक में मानते हैं वो क्या हमारे द्वारा दी हुई वस्तुओं को स्वीकार करते हैं। तो जब मेरे पास ऐसे प्रश्न आते हैं तो मैं उनको शास्त्रीय उत्तर बाद में देता हूं। पहले उनको मैं कहता हूं, प्रतिमा मंत्र तीर्थेषु दैवज्ञे भेषजे गुरौ यादृशी भावना यस्य सिद्धिर्भवति तादृशी।
प्रतिमा में मतलब मूर्ति में, ठाकुर जी के स्वरूप में, प्रतिमा, मंत्र में, जो भी मंत्र में हम जप कर रहे हों, जिसका भी हम अनुष्ठान कर रहे हों, जिसकी हम साधना कर रहे हों, तो प्रतिमा मंत्र, उसी प्रकार से तीर्थेषु दैवज्ञ, दैवज्ञ मतलब हमारा ज्योतिषी, जो हमको आगे का प्रेडिक्शन करके बताता है कि आगे तुम्हारा क्या होगा। तो दैवज्ञ, भेषजे, भेषज मतलब डॉक्टर, हमारा डॉक्टर, हमारा वैद्य, हमारा सर्जन, जिसके हाथ में हम अपना शरीर सौंप देते हैं कि ले भाई अब तुझे जो खेल करना हो कर, उपचार कर, और या नीम हकीम खतरे जान करके हमको यस्य कस्य तरोर्मूलम येन केन प्रपेशयेत यस्मै कस्मै प्रदातव्यम यद्वा तद्वा भविष्यति के हाल पे छोड़ दे भले, पर हम अपने आप को डॉक्टर को तो सौंप ही देते हैं कि वो कम से कम हमारा उपचार करेगा, तो भगवान की तरह हमको एक नव चैतन्य और साथ में तनु नवत्व दोनों देगा ही। ऐसा तो दैवज्ञ भेषजे गुरु, छल्ले कहा गुरु। तो ये सब जो है प्रतिमा, मंत्र, तीर्थ, दैवज्ञ, भेषज और गुरु, इनके लिए शास्त्र कहता है यादृशी भावना यस्य, तुम जैसी इनमें भावना रखोगे सिद्धिर भवति तादृशी, वैसी ही सिद्धि तुमको प्राप्त होगी। तो यदि हमारी भावना अलौकिक है तो हमको अलौकिक फल देंगे, हमारी अगर वैदिक है तो वैदिक फल देंगे, हमारी अगर भावना लौकिक है तो लौकिक फल देंगे, हमारी भावना है ही नहीं तो ये कोई फल नहीं देंगे। काट को बुत और बुत को देवता करता है इश्क, इंतहा ही है कि बंदे को खुदा करता है इश्क। तो हमारे यहाँ जो इश्क हो रहा है वो सब भगवान भी हमसे कर रहा है। यो यथा माम प्रपद्यन्ते तांस तथैव भजाम्यहम। हम प्रभु का यदि भजन कर रहे हैं तो प्रभु भी हमारा भजन कर रहा है। हम यदि अनन्य चिंतन प्रभु का कर रहे हैं तो प्रभु भी ऐसे नित्याभियुक्त भक्तों का योगक्षेम वहन कर रहा है। इसलिए वैष्णव को, साधक को, उपासक को कभी भी इस प्रकार से संशय नहीं करना चाहिए कि हमारे द्वारा की गई सेवा प्रभु मान रहे हैं कि नहीं, प्रभु जानते हैं कि नहीं, प्रभु स्वीकार रहे हैं कि नहीं, अंगीकार हो रही है कि नहीं। ये सब यदि मन में भाव आएगा तो दास धर्म खंडित होगा, अन्याश्रय दोष स्वयं उत्पन्न होगा। उसके लिए किसी अन्य देवता के पास जाने की जरूरत नहीं है। हमारे इष्ट पे ही यदि हमको विश्वास नहीं होगा तो ना अनिष्ट निवृत्त होगा और ना अभिष्ट सिद्ध होगा। तो दो वस्तुओं के लिए ही मनुष्य धर्म में आता है, एक अनिष्ट निवृत्ति हो और एक अभिष्ट की सिद्धि हो। ये अभिष्ट सिद्धि और अनिष्ट निवृत्ति यदि न हो तो कोई मनुष्य धर्म मार्ग का अनुसरण न करे। धर्म मार्ग पे चलने वाला दो ही चीजें चाहता है, मैं जो नहीं चाहता वो न हो और जो मैं चाहता हूं वो हो।
तो जो हमारी चाहनाएं हैं वो हमारे को सुंदर प्रतिफल दें, इसलिए भी मनुष्य धर्म कार्य में अपनी प्रवृत्ति करता है। धर्म का ही एक अविभाज्य अंग है संप्रदाय। संप्रदाय की एक अपनी साधना पद्धति होती है, उपासना पद्धति होती है, उनके देव, मंत्र, इष्ट, कर-, कर्म, ये सब जो होते हैं ये वैधानिक होते हैं, इनका विधान किया गया होता है। उन्हीं विधानों के अंतर्गत हम अभी जो मूल विधान है साधनदीपिका रूपी सेवा का दूसरा ग्रंथ है, मैं ये नहीं कहूंगा प्रथम ग्रंथ है, दूसरे नंबर का ग्रंथ है, क्योंकि गोपीनाथ प्रभु चरणों चरणों ने स्वयं महाप्रभु vallabhacharya चरण द्वारा उपदिष्ट तत्वार्थ दीप निबंध अंतर्गत सर्वनिर्णय प्रकरण अंतर्गत उप प्रकरण साधन प्रकरण के ही सिद्धांतों का विस्तार किया। जब हमारा ये साधनदीपिका ग्रंथ पूरा हो जाएगा तो गोपीनाथ प्रभु चरण की वाणी कितनी सटीक श्री महाप्रभु जी के वाणी पे आधारित है, इसको बताने के लिए मैं आपको एक विहंगावलोकन साधन प्रकरण का भी कराऊंगा, क्योंकि साधन प्रकरण ग्रंथ स्वप्रकाश तत्वार्थ दीप निबंध के अंतर्गत आते द्वितीय प्रधान प्रकरण सर्वनिर्णय प्रकरण के अंतर्गत एक उप प्रकरण है, और उस उप प्रकरण में साधन, साधन मतलब सेवा मार्ग, साधन मतलब उपासना पद्धति, साधन मतलब जिस मार्ग पे हम चल रहे हैं उसके अंदर आते पदार्थ, ये सब चीजें बराबर हैं कि नहीं और किस प्रकार से होनी चाहिए, उनका निरूपण महाप्रभु जी ने साधन प्रकरण में किया है। साधन प्रकरण का ही जो विस्तार है वो ये साधनदीपिका है। तो मैं यूं कहूंगा कि संप्रदाय में जब सेवा विषयक ग्रंथ लिखे गए तो उसमें सबसे प्रथम ग्रंथ लिखा गया साधन प्रकरण, और उसके बाद गोपीनाथ प्रभु चरण ने दूसरा ग्रंथ लिखा साधनदीपिका। तो ये दो प्रधान ग्रंथ हैं, उनमें मूल तो जगतगुरु आचार्य का ग्रंथ है और दूसरा उनके तदात्मज ज्येष्ठात्मज ये श्री गोपीनाथ जी का ग्रंथ है जो मैं और आप देख रहे हैं। तो मैं bhaktisetu से चाहूंगा कि मुझे आज की कारिकाओं को एक बार दिखाया जाए। तो bhaktisetu, आप मुझे आज की कारिकाएं प्लीज दिखाएं। बराबर, आज हम नाइन्टी सेवेंथ कारिका से आगे बढ़ेंगे और कल हमने नाइन्टी सिक्स तक हमने देखा था और इसके बाद बताया कि तीर्थ स्नाने मलस्नानम कृत्वा तीरेभिमज्जनम ततस्तु धारणम शुद्ध कौशेयांबर युग्मयोः पादुकाभिर्गृहे यानं स्पर्शनं नैव कस्यचित् कुङ्कुमस्योर्ध्वपुण्ड्राणि द्वादशाङ्गेषु नामभिः शङ्खचक्रादिमुद्राश्च गोपीचन्दन मृत्स्नया चरणामृतपानं च लेप लेपश्चापि विशुद्धये। ततस्तु तुलसीमालां धृत्वा संध्यां समाचरेत् गत्वा हरिपदं पद्भ्यां स्तुत्वा द्वारं प्रणम्य च। अब यहां तक हम एक बार आज प्रयास करते हैं देखने का। तो हम इसके आगे भी अगर गए तो हम जरूर इस पे चर्चा करेंगे। यहाँ पे आज्ञा कर रहे हैं नाइन्टी सेवेंथ कारिका में, और नाइन्टी सेवेंथ को पूरी कर रहे हैं यहाँ पे, और साथ में नाइन्टी एट्थ को, अ, स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमने तीर्थ स्नाने मल स्नानम कृत्वा तीरे विमज्जनम यहाँ तक देखा था। उसके आगे का आधा वाक्य बाकी है। ततस्तु धारणम शुद्ध कौशेयांबर युग्मयोः पादुकाविर्गृहे यानम स्पर्शनम नैव कस्यचित्। अब ये जो यहाँ से जो क्रम शुरू हो रहा है वो क्या शुरू हो रहा है कि स्नान करे पाछे वस्त्र धारण करवे की, घर को लौटवे की, तिलक छापा धारण करवे की, भगवत चरणामृत लेवे की और तुलसी माला धारण करवे की, प्रातः संध्या जप की रीत इत्यादि यहाँ पे निरूपण कर रहे हैं। अब देखो, आ, क्योंकि यहाँ पे अलग से तुलसी माला धारण करने का एक प्रकार लिख रहे हैं, तो वो किस प्रकार से है वो भी हम थोड़ा दर्शन करते जाएंगे, क्योंकि कंठी तो हम लोग नित्य धारण करके रखते हैं, कोई स्नान के समय कंठी उतारते तो नहीं है। तो ये सब क्या प्रकार है उस चीज को भी यहाँ पे बता रहे हैं, आप ध्यान पूर्वक श्रवण करें। तो कह रहे हैं कि ततस्तु धारणम शुद्ध कौशेयांबर युग्मयोः पादुकाविर्गृहे यानम स्पर्शनम नैव कस्यचित्। ता पाछे शुद्ध वे रेशमी वस्त्र धारण करके पावन में पादुका पहरी के घर आनो, बीच में काहू को स्पर्श करनो नहीं। यहाँ पे ये जो आज्ञा है कि आपको रेशमी कपड़ा पहन के आना, ये क्यों बता रहे हैं? क्योंकि हम पहले जलाशय पे जाके अपरस करते थे। कोई व्यक्ति कुआं पे जाके अपरस करता था, कोई एक सरोवर में, हृद में, तालाब में, नदी में, जहां जिसको जो जलाशय उपलब्ध होता था तो वहां उस वापी पर जाके, वापी मतलब जलाशय, उस वापी स्थान पे जाके और वहां से स्नान करके और घर लौटते थे। तो घर लौटने में किसी का स्पर्श आपको हो जाए तो भी आप छुआओ नहीं, इस कारण से रेशमी वस्त्र का विधान किया गया। इसी को हम आज के परिप्रेक्ष्य में मुक्ता की जोड़ कहते हैं। मुक्ता पहनना मतलब भागलपुरी सिल्क। भागलपुरी सिल्क जो होता है वो थोड़ा बहुत कॉटन सिल्क जैसा होता है, मतलब उस रेशमी कपड़े में जल को सोखने की एक क्षमता होती है। आप जल्दी से देखोगे, आप कोई भी प्रकार का सिल्कन रोप पहनोगे तो वो वो पानी को नहीं खींचता है, अपितु और पानी उसको लगते ही वो थोड़ा प्लास्टिक जैसा विचित्र सा हो जाता है। तो रेशमी कपड़ा जल सोखे उसके लिए स्पेशली मंगाया जाता है भागलपुरी सिल्क। भागलपुरी सिल्क का कपड़ा ही प्राचीन काल में मुक्ता कहलाता था और वो मुक्ता की जोड़ ही तीर्थों में प्राप्त होती थी, ब्रज में मिलती थी, नाथद्वारा में मिलती थी, हमारे मुंबई में तो अद्यावधि भुलेश्वर में बहुत सुंदर भागलपुरी सिल्क मिलता है, जबकि भागलपुर में अब सिल्क बनना बंद हो गया है, ऐसा मैंने श्रवण किया है, पर पता नहीं, और अगर बन भी रहा हो तो उस बहुत महंगा आता है। तो वो उसका कारण है क्योंकि उसका कंजम्पशन भी कम है, इसलिए प्रोडक्शन कम है, उसके कारीगर कम बचे, तो इसलिए वो भागलपुरी सिल्क, वो कॉटन सिल्क जैसा होता है, वो काफी जल को खींच लेता है। तो बहुत से वल्लभ कुल अद्यावधि स्नान करे बाद जो मुक्ता आप धारण करते हैं, रेशमी वस्त्र आप पहनते हैं, वो आप भागलपुरी सिल्क का ही पहनते हैं। यहाँ पे भी ये शुद्ध कौशेय अंबर युग्मयो हो, ये जो कह रहे हैं ना, ये इसी अर्थ में कह रहे हैं कि आपको कोई से छूना करना हो भी जाए तो भी हमारी अस्पृश्यता अर्थात हमारी अपरस बनी रहे, इसके लिए वहां पे रेशमी वस्त्र का वो किया है। फिर कहा पांव में पादुका पहरी के, पादुका भी गृहे यानम स्पर्शनम नैव कस्यचित्, अपने को चरण में खड़ाऊ पहनने के, अपने को खड़ाऊ के अलावा जिसको कहते हैं ना सपाट, कलतान की सपाट अपन को मिल जाती है, ब्रिज में मिलती है, नाथद्वारा में मिलती है। अभी घर में जैसे लोग पूरे दिन चप्पल पहन के घूमते हैं, उसका प्रभाव क्या होता है, उन लोगों को ये भी ध्यान नहीं रहता कि ये पहन के हमको रसोई में नहीं जाना चाहिए। अब वो क्या हो गया, आप सबकी रसोई किचन हो गई ना, इसलिए किचन में चप्पल चले जाते हैं। किचन में चप्पल जा सकते हैं लेकिन रसोई में चप्पल नहीं जा सकते। रसोई में चप्पल जाए तो अपने माथा पे पदरा लेने चाहिए, चप्पल नहीं पहनना चाहिए। मुझे बहुत बहुत दरिद्रता लगती है उन लोगों को देख के जो लोग चप्पल पहन के पूरे दिन घर में घूमते हैं। अरे आप पादुका पहनो, मतलब पादुका मतलब आप सपाट पहनो, कलतान की कितनी सुंदर एक pushtimarg की व्यवस्था है, आदमी कहीं छुआता नहीं, किसी से स्पर्श हो जाए तो भी दोष लगता नहीं। तो ये सब जो अपने यहाँ के निर्दुष्ट विधान हैं उनको करना चाहिए। दुष्ट लोगों की तरह चप्पल पैर पैर के और कोई भी प्रकार का फुटवेयर पहन के अपने रसोड़ा में प्रवेश नहीं करना चाहिए, रसोई में नहीं जाना चाहिए। यहाँ तक कि हम कुछ पाक कला कर रहे हों, मतलब कोई वस्तु हम सिद्ध कर रहे हों, तो भी हमको चप्पल पहन के अग्नि का स्पर्श नहीं करना चाहिए। अग्नि भी देव है, वरुण भी देव हैं, जहां जल का मटका रखते हो वहां भी शुद्धाशुद्ध का विवेक रखना चाहिए। आज हम देखते हैं कितने लोगों को सर्वदा जूठन करके ही जल पीने की आदत होती है, बहुत खराब आदत है। अपने को बार बार ये थोड़ा बैक्टीरिया के हिसाब से, वायरस के हिसाब से, इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा के हिसाब से, वायरल कॉन्सेप्ट्स के हिसाब से भी थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। जल पीने के लिए सर्वदा मटकी के ऊपर ग्लास नहीं, छोटी लोटी ही रखनी चाहिए। जब भी जल पीने की इच्छा हो लोटी से ऊपर से ही जल सेवन करने का आग्रह रखना चाहिए, क्योंकि लोटी अपने आप में भी कलश होती है और कलश सनातन धर्म में ब्रह्म रूप या देव रूप बताया गया है। कलशस्य मुखे विष्णु कंठे रुद्र समाश्रित मूले तु सागरा सर्वे सप्तद्वीपा वसुंधरा, ऐसे करके बहुत से मध्य ब्रह्मा, मध्य मातृगणा स्मृता, ऐसे करके सब प्रकार से बताया है कि कलश जो है वो अपने आप में देव रूप है। और तैतीस कोटि देवताओं का स्थापन भी अगर होता है तो वो भी हम कलश को प्रधान देवता बना के उसमें समस्त देवी देवताओं का स्थापन भी करते हैं। तो कलश क्या है? एक प्रकार की लोटी या बड़ी लोटी या एक प्रकार का हांडा या घड़ाई तो है। तो वो चीज के अंदर जो उसका आकार है वो स्पष्ट बताता है कि हमको उसको जूठा नहीं करना चाहिए, हमको उसको उच्चिष्ट नहीं करना चाहिए। इसलिए लोटी से जल पीने का आग्रह रखना चाहिए। सर्वदा लोटी ही जल स्थान के ऊपर होनी चाहिए, क्योंकि वो वरुण का स्थान है। आपके घर का माटला, अब माटला तो रहे नहीं, अब क्या आ गए, सब प्रकार के electronic water filters, water purifiers आ गए। तो वाटर प्योरीफायर्स और वाटर फिल्टर्स भी क्या है, आज के युग के आपके माटला है। प्राचीन काल में तो वस्त्र पूतम पिबेत जलम, पहले वस्त्र से छान के जल पीते थे। आजकल तो क्या हो गया, अल्ट्रावायलेट वेव्स छोड़ छोड़ के इत्यादि सब करके उसका वैज्ञानिक पद्धति से शुद्धिकरण संशुद्धिकरण करके लोग जल पीते हैं। तो अब जो पीना है पियो आप, लेकिन उसके ऊपर भी जो रखा हुआ पात्र है उसको बार बार जूठा ना किया जाए और मुंह लगा के ना पिया जाए, क्योंकि लोटी अपने आप में शुद्ध रहनी चाहिए। लोटी का को भी अशुद्ध नहीं करना है, वो कलश का ही एक प्रतीकात्मक रूप है और ये वरुण का स्थान है। उसी प्रकार अग्नि का जहाँ स्थान है वहां पे भी चप्पल पहन पहन के नहीं घूमना चाहिए। इसलिए अपने ठाकुर जी की रसोई के बाहर ही अपने को सपाट भी त्याग देने चाहिए। यदि हमने कंतान के सपाट भी पहरे, और क्या होता है देखो मैं आपको बताऊं, हम वल्लभ कुल बालकों को पहले कहीं ना कहीं परदेश के समय वैष्णवों क्या रहना पड़ता है, वैष्णव क्या रहते हैं तो वैष्णवों का दैनंदिन जीवन भी दिख जाता है, दिख जाता है तो पता चल जाता है कौन के चप्पल कहाँ तक जाते हैं, तो बड़ा दुख होता है। तो इसलिए मैं खास यहाँ कहना चाहूंगा कि मैंने काफी वैष्णव घरों में ये विचित्र परंपरा देखी है कि लोग चप्पल पहन के सर्वत्र घूमते हैं। आप ऐसा ना करें, क्योंकि ये सनातन धर्म की मर्यादा के अंतर्गत भी नहीं है। अपन को अगर कहीं पहनना भी है तो सेवा के परिधानों में चरण परिधान या चरण पादुका भी सपाट खड़ाऊं या जिसको वास्तव में पादुका ही कहते हैं काष्ठ की, वो ही होनी चाहिए। उसमें भी चप्पल के आकार की भी आती है, खूंटा वाली भी आती है, सपाट भी आती है। यहाँ खास वर्णन किया गया है, पादुकाभिर्गृहे यानम स्पर्शनम नैव कस्यचित्, और बीच में काहू को स्पर्श करनो नहीं, मतलब पावन में पादुका पहर के ही घर जानो, मतलब अपने जलाशय से लेके घर तक अपने को सपाट पहन के जाना है। और आपने आज भी देखा होगा कि जब भगवत कृपा से सब ठीक है, तिलकायत महाराज और पूरा मुखिया जी वृंद और सारे सेवक, टहलुआ, प्रचारक और सब अपरसी वैष्णव जब स्नान यात्रा का जल भरने भी जाते हैं तो आप देखो सब सपाट पहन के जाते हैं और सपाट पहन के ही स्नान यात्रा का जल भर के श्री नाथद्वारा में और भी अन्य अन्य ग्रहों में सब जगह आप जलाशय से जब जल लेके आते हैं तो वो खास कहीं कहीं कोई प्रकार की छुआछूत न हो उस कारण से वो सपाट पहनते हैं। सपाट पहनने का खूब आग्रह रखना चाहिए। फिर घर आके क्या करना है तो कहा कुमकुमस्योर्ध पुंड्राणी द्वादशांगेषु नाम भी शंख चक्रादि मुद्राश्च गोपी चंदन मृत्स्नया। फिर कह रहे हैं कि बारहों अंगों अंगन पे भगवान नाम को उच्चारण करते भय कुमकुम से ऊर्ध्व पुंड्र तिलक करने, गोपी चंदन की माटी सो शंख चक्रादि सांप्रदायिक मुद्रा हु अंकित करनी, ऐसे करते इंद्रियन की भगवत सेवा के लायक आध्यात्मिक शुद्धि होते है। यहाँ पे कहा कि पहले कुमकुम का तिलक लगाना, उनको बारह अंगों पे भगवान के केशव नारायण माधव आदि नाम लेकर और बारह अंगों पे द्वादशांगेशु नाम भी तिलक करना। आचार्य चरण आज्ञा करते हैं ना कि दंडाकारम ललाटे स्यात् पद्माकारम तु वक्षसी वेणुपत्र निभम बाह्योर अन्य दीपाकृति भवेत। ये दो तीन आकृतियों से अलग अलग प्रकार के ऊर्ध्वगमन करते हैं, मतलब यूं ऊपर जाते ऐसे तिलक करने और उसमें भी भगवत पादाकृति, विष्णु पादाकृति निर्माण करनी, उनको सछिद्र ऊर्ध्व पुंड्र तिलक मतलब टीकी के साथ उनको धारण करना। और फिर साथ में कह रहे हैं शंख चक्रादि मुद्राश्च, मतलब मैंने कल परसों भी आपको बताया था अपने यहाँ षण मुद्रा धारण करते हैं, शंख चक्र गदा पद्म ओम श्रीमन नारायणाय और श्री गोपी जन वल्लभाय। इसमें नाम मुद्रा और संप्रदाय मुद्रा, नाम मुद्रा ओम श्रीमन नारायणाय और संप्रदाय मुद्रा श्री गोपीजन वल्लभाय और भगवान के चार आयुध। तो ये नाम मुद्रा, संप्रदाय मुद्रा और चार आयुध, ये गोपी चंदन से या दक्षिण में जो श्वेत मृत्तिका प्राप्त होती है इसको कहते हैं तिरुमन, वो तिरुमन से अथवा गोपी चंदन से, ये दो प्रकार से शंख चक्र आदि धारण करने। वल्लभ संप्रदाय में तप्त मुद्रा का निषेध किया गया है। हमारे यहाँ शंख चक्र दागते नहीं शरीर पे, और इसी कारण से हमारे यहाँ शीतल मुद्रा धारण करते हैं, तप्त मुद्रा धारण नहीं करते, क्योंकि अपने को भगवान के विरह में तपना जरूरी है, अपने को विप्रयोग में तपना जरूरी है। अपने को जो ताप होना चाहिए वो भगवत वियोग का होना चाहिए, न कि शरीर के जलाने का ताप हमने हमारे हृदय में होना चाहिए। तो हमारे यहाँ कोई भी प्रकार की दग्ध देह से यज्ञ आदि कर्म निषिद्ध माने हैं शास्त्र में, इसलिए हमारे यहाँ शरीर को जला के हम शंख चक्र नहीं लेते। हमारे यहाँ शंख चक्र लेने की पद्धति शीतल मुद्रा की है, इसलिए शंख चक्रादिकम धार्यम मृदाम पूजांगमेव तत्, जैसा साधन प्रकरण में श्रीमद आचार्य चरण आज्ञा करते हैं वैसे ही आज्ञा कर रहे हैं। शंख चक्रादि मुद्राश्च गोपी चंदन मृत्स्नया। अब गोपी चंदन जो है वो सबसे पवित्र माना गया है, ब्रज भक्तों की रज मानी गई है चरणारविंद की। और गोपी तालाब में से द्वारका की, द्वारका जी के समीप गोपी तालाब नाम के स्थान पे से ये मृत्तिका प्राप्त होती है। उसी प्रकार दक्षिण भारत में मेलुकोटे, मेलकोट नाम का जो एक दिव्य देशम है, उस दिव्य देशम में श्री संपत कुमार स्वामी और, और योग नरसिंह भगवान वहां विराजते हैं। और वेदाद्री नाम की वहां पे पुष्कर, वेद पुष्करणी नाम की पुष्करणी है। ऐसे मेलकोट संज्ञक, उसका प्राचीन नाम महिला कोट है, वो महिला कोट से मेलकोट, मेलकोट से मेलुकोटे इत्यादि नामों से दक्षिण में वो जाना जाता है। उसके जो पहाड़ हैं, उनके जो पर्वत हैं, उनसे जो श्वेत चूर्ण निकलता है वो मृत्तिका भी गोपी चंदनवत तिरुमन मानी जाती है। रामानुज संप्रदाय में प्राय लोग जिस मृत्तिका से, श्वेत मृत्तिका से तिलक करते हैं, वो वही गोपी चंदन का एक सब्स्टिट्यूट है। उत्तर भारत में क्योंकि वहां से वो श्वेत मृत्तिका लाना इतना संभव नहीं होता, इस कारण से उत्तर भारतीय लोग गोपी तालाब से प्राप्त होती <clears throat> गोपी चंदन से तिलक करते हैं। उसी प्रकार से उत्तर भारतीय लोग ब्रजरज से भी ब्रजरज को छान के और ब्रजरज को भी गोपीजनों के चरणारविंद की रज मान के उसमें भी गोपी चंदन की भावना करके उससे भी शंख चक्र आदि धारण करते हैं। तो मैं तो कहता हूँ अश्वक्रांते रथक्रांते विष्णुक्रांते वसुंधरे, वसुंधरा जो है वो अश्वक्रांत रथक्रांत विष्णुक्रांत है। कहीं की भी मृत्तिका अपन को प्राप्त हो वो तीर्थ में से प्राप्त होनी चाहिए, उसका शास्त्र में वर्णन प्राप्त होना चाहिए और साथ में उसमें भगवान महात्म्य अपने हृदय में स्थापन कराने का सामर्थ्य उस मृत्तिका में होना चाहिए। ऐसी मृत्तिका से भगवान के आयुधों को धारण करके सेवा में जाना चाहिए। इसलिए कहा देवम भूत्वा देवम यजेत, देवता का यजन देव रूप होकर ही करना है। तो यहाँ ये श्लोक बताया, कुंकुमस्योर्ध पुंड्राणी द्वादशांगेषु नाम भी शंख चक्रादि मुद्राश्च गोपी चंदन मृत्स्नया। इसके बाद आज्ञा कर रहे हैं चरणामृत पानम च लेपश्चापि विशुद्धये ततस्तु तुलसी मालाम धृत्वा संध्याम समाचरेत। <clears throat> समझा रहे हैं कि ता पाछे प्रभुन के चरणामृत जल को पान और अंगन पे लेपन करनो, ता पाछे तुलसी की माला, तुलसी की माला कंठी धारण करके संध्या जपादि करने। अब देखो ये, ये जो तुलसी की माला है ये कौन सी माला है? ये जप की माला, क्योंकि यहाँ पे इसके साथ संध्या का निरूपण किया गया। अब संध्या में तीन प्रकार से गायत्री जप का विधान किया गया है। एक दश गायत्री, एक अष्टाविंश गायत्री और एक अष्टोत्तर शत गायत्री। कोई भी आप संध्योपासन करो, चाहे प्रातः संध्या हो, मध्यान्ह संध्या हो या सायं संध्या हो, संध्या काल में जो गायत्री जप का विधान किया गया है वो 10, 28 और 108, ये तीन प्रकार के विधान किए गए। बहुत कम समय हो तो 10 गायत्री जप लो, थोड़ा समय है आपके पास तो अष्टाविंश 28 गायत्री को जपना चाहिए। और इसके बाद अगर आपका अच्छा खासा समय है तो आपको पूरी 108 गायत्री का जाप शास्त्र में बताया है। तो 108, 10 भी आप गिन लोगे, 28 भी आप गिन लोगे। अष्टोत्तर शत गिनने के लिए क्या करोगे, तो एक जप की माला कंठ में पहनने का विधान बताया गया है कि जप की माला आप कंठ में पहन सकते हो, सुमेरु वाली। अब वो क्या होता है कि अपन लोगों ने परंपरा से देखा है कि जप जो होता है वो एक वस्त्र की आड़ रख के होता है। जैसे अपने यहाँ तो गौमुखी प्राप्त हो जाती है, झोला, जो वस्त्र का झोला होता है इसको हम गौमुखी कहते हैं। मैंने आपको पूर्व में भी कहा था, इसको भी गौमुखी कहते हैं, जिससे हम जप करते हैं, बराबर। ये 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 भाग तर्जनी का जो है वो अपनी माला जी के वो कोण में आ जाता है, और फिर अपन मध्यमा से करते हैं जप, अनामिका और अंगुष्ठ को जोड़ लेते हैं और उसके बाद मध्यमा से जप करते हैं। तो ये जो जप का विधान है ये भी गौमुख है। और जो वस्त्र की थैली है, झोला, वो भी गौमुखी है, क्योंकि उसमें भी वो पूरा गोमुख जैसा बना रहता है आकृति, बराबर। तो इसलिए तो हमको क्या कहा गया, या तो गौमुखी में जप करो, और मान लो आपके पास उस समय गौमुखी नहीं है तो ब्राह्मण जो उपवस्त्र उत्तरीय पहनते हैं वो उत्तरीय की आड़ में भी ऐसे वो जपते हैं गायत्री। अच्छा, अभी क्या होता है, जैसे हम दक्षिण में जाते हैं तो दक्षिण भारत में वो कहते हैं कि जब आप करमाला से गायत्री जप रहे हो तो उस समय आपको जनेऊ हाथ में नहीं बांधनी चाहिए। जैसे उत्तर भारत में क्रम ऐसा है कि उत्तर भारतीय ब्राह्मण जब होते हैं गायत्री जप के समय अपने अंगूठा में वो अपनी यज्ञोपवीत को लपेट के और फिर जप करते हैं। उसका कारण क्या था? उसका कारण यही था कि बहुत से ब्राह्मण ऊपर उत्तरीय नहीं पहनते थे। कितने ही ब्राह्मण ऊपर वस्त्र पहने बिना जल में खड़े खड़े आधे जल में, मतलब कटी पर्यंत जल में या वक्षस्थल पर्यंत जल में खड़े होकर संध्या करते थे, तो वो वहां पे कपड़ा कहाँ ऊपर से पहनेंगे, अंगोछा, गमछा या पंछिया। तो वो क्या करते थे, गायत्री जप का जब समय आता था तो अनाच्छादित नहीं रखे, अरे भाई सारे तंतुओं से ही तो पट बनता है, ये डोरियां डोरों से ही तो, डोरे और धागों से ही तो कपड़ा बनता है, तो कपड़े का मूल क्या है, तो कहीं पट का मूल है तंतु। तो वो तंतु रूपी ये जो तार हैं यज्ञोपवीत के, इनको ही अंगूठा पे लपेट के इनसे आवेष्टित मान के अपने हाथ को, और फिर करमाला से वो दश गायत्री, अष्टाविंश गायत्री अथवा अष्टोत्तर शत गायत्री जप लेते थे। तो ना दक्षिण के लोग गलत बोलते हैं कि कपड़ा में मतलब यज्ञोपवीत लपेट के गायत्री नहीं जपना चाहिए, और ना ऐसा है कि उत्तर भारतीय लोग गलत कर रहे हैं। भाई उत्तर भारतीय लोग भी सही कर रहे हैं, क्योंकि यज्ञोपवीत अपने आप में वस्त्र को भी रिप्रेजेंट करती है, ब्रह्मसूत्र जो है वो ब्रह्म को भी रिप्रेजेंट करती है और सूत्रात्मक तो वो है ही। तो इसलिए यज्ञोपवीत लपेट कर ही अंगुष्ठ पे हमारे यहाँ अद्यावधि गायत्री का जप होता है, क्योंकि प्रत्येक ब्राह्मण अपने उत्तरी को भी या कमर पे बांध के देव कार्य करते थे और या नहीं होता था। तो यज्ञोपवीत में जैसे मैंने आपको कल कहा कि यज्ञोपवीत द्वे धार्य श्रौते स्मार्ते तथैव च तृतीयम उत्तरीयार्थम वस्त्राभावे चतुर्थकम। तो चौथी वस्त्र के अभाव में भी धारण करनी है, तीसरी उत्तरीय के अभाव में धारण करनी है। तो यहाँ जो तुलसी की माला कंठी पहनने की आज्ञा हुई है, ये वो आज्ञा तुम्हारी ये दो कंठी वाली नहीं आज्ञा है, ये जप की माला की भी एक माला गले में ही पहन लो ताकि खोई नहीं, जलाशय पे जाओ तो भी बार बार उतारनी ना पड़े, इत्यादि चीजें बताई हैं यहाँ पे। तो कहा कि ता पाछे तुलसी की माला कंठी धारण करके संध्या जप आदि करने, ये कंठ की कंठी नहीं है, ये जप की तुलसी माला है। इस प्रकार से आप जब सुसज्ज हो जाओ सेवा के लिए, मतलब स्नान करके अपरस में आ जाओ, रेशमी अथवा धौत शुभ्र श्वेत वस्त्रों का जोड़ा आप पहन लो। और मैं खास स्त्रियों से भी आग्रह करूंगा कि प्राचीन काल से अद्यावधि हम लोगों को पंजाबी ड्रेस में सेवा नहीं करनी है, हमको साड़ी पहन के सेवा करनी है अथवा हमको चनिया चोली पहन के सेवा करनी, कोई ना कोई भारतीय परिवेश में जिसमें सूथन ना आता हो। सूथन मतलब कोई प्रकार का पजामा, कोई प्रकार का भी कोई पायजामा जो है वो पटलून जो है उसको पहन के हमको भगवत यजन नहीं करना है। इसलिए पंजाबी ड्रेस जो है वो अपन को सेवा का स्वरूप, सेवा का ड्रेस नहीं मानना चाहिए। मतलब यहाँ तक कि संप्रदाय का दुर्भाग्य तो इतना बढ़ चुका है, मतलब कि लोग ब्रह्म संबंध की आज्ञा लेकर जाते हैं और अगर हम बताना भूल जाएं कि भाई आपको साड़ी या चनिया चोली लेके आना है, तो बड़ी स्त्रियां अपने बच्चों को ये भी नहीं बताती हैं कि बेटा पंजाबी ड्रेस अलाउड नहीं है, जिसको क्या मुझे तो इसका और कोई नाम भी नहीं पता, जो सूट पहनते हैं वो वो अलाउड नहीं, ऐसा नहीं बताते हैं, पता नहीं क्यों। और उसका परिणाम ये होता है कि जब अधिकारी जी या वहां उपस्थित कोई सज्जन उनको बताता है कि भाई ये परिवेश नहीं चलेगा, तो वो लड़ती हैं, झगड़ती हैं कि अरे कोरा है, अरे ये कोरा लेके आए, हम नया का नया लेके आए, ब्रह्म संबंध के लिए तो खरीदा है। अरे ब्रह्म संबंध के लिए पंजाबी ड्रेस क्यों खरीदा भाई, साड़ी ले आते, चनिया चोली ले आते। आप आपके भी तो कोई भारतीय परंपरा में वेशभूषा होगी ना आपकी नाती जाति की, तो वो उठा के ले आते। ये क्या पहन के आ गए, पटलून पहन के आ गए ब्रह्म संबंध लेने। अच्छा, समस्या देखो कैसी है, हमारे खवासों को लोगों को धोती पहनना सिखाना पड़ता है। धोती पहनना भारतीय सभ्यजनों को नहीं आता है। क्यों नहीं आता है? क्योंकि लांग कैसे लगेगी, अरे लांग कैसे लगेगी, और उसका भी क्या सब्स्टिट्यूट है, रेडीमेड धोती। अब रेडीमेड धोती क्या है, वो भी एक प्रकार का पजामा ही तो है।
दोनों पैर उसमें डाल के आप चढ़ा के और नाड़ा से बांध ले रहे हो। तो फिर जिस चीज में इस प्रकार से ग्रंथि दे के आप बांध रहे हो तो वो वो पजामा से क्या कम है। तो चाहे वो स्त्री हो कि वो पुरुष हो, आपको धोती, साड़ी, चनिया चोली, सटना, ये सब चीजों का आग्रह रखना चाहिए। ये सेवा के परिवेश है, बराबर। अब ये वस्त्र हमने पहन लिए, हमने तिलक कर लिए, चरणामृत ले ली, शंख चक्र आदि धारण कर लिए, हमने यथा यथावकाश जितना अवकाश था, समय था, वहां पे हमने पादुका पहन ली, सपाट पहन ली, सब करके हम सेवा में आ गए। अब जैसे ही सब सेवा में आ गए तो अब भगवत सेवा आरंभ विधि हो रही है, क्योंकि कहां पे लास्ट अपने को छोड़ा गया, ततस्तु तुलसी मालाम धृत्वाम संध्या समाचरेत। मतलब सबसे पहले आके अपने वैदिक कर्म से अपने को निवृत्त होना है, निवृत्त हो लेना है, अपना आह्निक कर लेना है, अपने को प्रातः संध्या कम से कम कर लेनी है। अब कह रहे हैं परिचर्या हरे कार्या परिवार जनैः सह गत्वा हरिपदम पद्भ्याम स्तुत्वा द्वारम प्रणम्य च प्रविश्य मार्जनै लेपै पात्राणाम शोधनम चरेत। परिवार के लोगन के संग मिली के प्रभु की सेवा परिचर्या करें। सबसे पहली शर्त सेवा में परिवार के लोग भी साथ में होनी चाहिए। परिचर्या हरे कार्य, परिचर्या तुम ठाकुर जी की करो, परिचर्या मतलब सेवा। परिवार जनई सा, किनको साथ में लो, परिवार के लोगों को साथ में लो। और कहा गत्वा हरिपदम, पावन सो चल के प्रभु के विराजवे के स्थान को जाए। मतलब कोई वाहन आदि से अगर पास ही में विराजते हो ठाकुर जी तो कोई वाहन आदि का प्रयोग नहीं करना चाहिए। पावन से चल के प्रभु के विराजवे के स्थान को जाए और भगवान मंदिर के द्वारन के आगे स्तुति प्रणाम करके मंदिर के भीतर प्रवेश करे। अब जब मंदिर के द्वार पे आके अपन ठाड़े हों तो मंदिर के द्वार पे आके श्रीमद् भागवत जी में जो शुक मंगलाचरण में एक श्लोक दिया हुआ है, उस मंगलाचरण से प्रभु के धाम को नमस्कार करना चाहिए। नमो नमस्ते स्तु वृषभाय सात्वताम विदूर काष्टाय मुहुक् योगिनाम निरस्त साम्यातिशयेन राधसा स्वधामनि ब्रह्मणि रमस्यते नमः। इस प्रकार से अपने घर के अक्षर ब्रह्मात्मक गोलोक धाम सदृश भगवत मंदिर के द्वार को नमस्कार करके वहां खड़े होके ये विचार करके यहाँ राधा जी रूपी अपनी परम आह्लादिनी आदिशक्ति के साथ भगवान रममाण है, ये वो दिव्य धाम है। इस प्रकार से अपने ठाकुर जी के मंदिर को, अपने ठाकुर जी के प्रांगण को, अपने ठाकुर जी की डेहली को अपने गोलोक धाम की मर्यादा समझकर उसको नमस्कार करना चाहिए और प्रणाम करके फिर अंदर जाना चाहिए। और प्रविश्य लेपै ही पात्राणाम शोधनम चरे। भगवान मंदिर के द्वारन के आगे स्तुति प्रणाम करके मंदिर के भीतर प्रवेश करे। स्वर्ण रजतादि के पात्रन को मांझ के और माटी के पात्रन को लिपि के शुद्ध करे। यदि अंदर जो प्राचीन पात्र हैं, मतलब झारी बंटा इत्यादि सब वड़ा करना, अपने को रात्रि के बंटा में जो भी अनसखड़ी के, दूध घर के इत्यादि बंटा हैं वो हैं, प्रभु की तस्तरी हैं, मतलब प्रभु के पीक दान हैं, तबकड़ी तस्तरी आदि, वो सब चीजों को बड़े करने और वो सब चीजों का प्रविश्य मार्जने लेपै पात्राणाम शोधनम चरे। अगर वो मिट्टी के पात्र हैं तो वापिस उन पे मृत्तिका का लेपन करके उनका शोधन करना। इस प्रकार सोहनी मंदिर वस्त्र अर्थात झाड़ू करना और पोता मंदिर में लगाना। अपने यहाँ झाड़ू पोता ऐसे नहीं बोलते, अपने यहाँ उसको मार्जनी से मतलब सोहनी से कचरा काढ़ना और मंदिर वस्त्र से मंदिर का मार्जन करना। ये दो अपने यहाँ के शब्द हैं, सोहनी और मंदिर वस्त्र, मतलब सीधी भाषा में झाड़ू और पोता। पर झाड़ू और पोता इसलिए सोनी और मंदिर वस्त्र। ये सोनी और मंदिर वस्त्र जब हम कर चुके तो यहाँ पे भगवत प्रबोधन के लिए कह रहे हैं, संभृत्य सर्व संभारम प्राताराशादि पूर्वकम प्रबोध्य श्री हरिम प्रेमना मुखशुद्धिन शुकादिभिः अलंकृत्येव ततः सिंहासन समुपवेशयेत। मंगल भोग, जलपान की झारी आदि सर्व वस्तुन को पहले सुही साजी रखनी। मतलब ठाकुर जी जगह उसके पहले झारियां तैयार हो, मतलब भरे बिना झारियां खासा होके मंच के नेवरा नए चल के तैयार हो, मंगल भोग चौकी पे तैयार हो आदि सर्व वस्तु पहले से साज रखनी। ता पाछे प्रभु को प्रेम सो जगावने, आचमन मुखवस्त्र कराए के अस्त व्यस्त भय आभूषण को आछी भांति सो धराए के प्रभु को सिंहासन पे पधरावने। अब देखो इसमें क्या है, बहुत समझने की वस्तु है। जब हम ठाकुर जी को जगा रहे हैं तो हमारे यहाँ जगाने में दो विधान बताए गए हैं, एक शंखनाद और एक घंटानाद। शंखनाद जो है वो महाप्रभु जी के निधि जहां विराजते हैं, गुसाई जी के निधि जहां विराजते हैं वहां होता है। उसका तात्पर्य ये नहीं है निधि स्वरूपों से, उसका तात्पर्य है कि आज प्रायः एकाध दो भगवान स्वरूपों को, भगवान निधि को छोड़ के महाप्रभु जी गुसाई जी के काल की प्रायः सारी महाप्रभु जी की निधि, गुसाई जी की निधि आज वल्लभ कुल के माथे ही विराजती हैं। तो वल्लभ कुल को ही शंखनाद करना।
उसका भी एक और कारण यह है, शंख का स्पर्श भी उपनीत लोगों को ही प्राप्त है। अनुपनीत लोगों को, बिना यज्ञोपवीत वाले इनको, बिना जनेऊ वाले इनको, जिनको ब्रह्मसूत्र सावित्री मंत्रोपदेश नहीं हुआ, जिन्होंने गायत्री श्रवण नहीं की है, उनको शंख का, शालिग्राम का, शिवलिंग का, इनका स्पर्श नहीं करना चाहिए। इसलिए अपने यहाँ शंखनाद का विधान जन सामान्य सर्व वैष्णव जनों के घर पे नहीं रखा गया है, जहां महाप्रभु जी गुसाई जी की निधि विराजती हो, अर्थात जहां वल्लभ कुल के यहाँ सेवा का प्रकार जहां है, वहीं ठाकुर जी के मंगला और उत्थापन शंखनाद से होते हैं। अन्यत्र सब जगह केवल घंटानाद से ही होते हैं, गरुड़ जी के नाद से ही ठाकुर जी जागते हैं। अब क्या होता है, हम लोग ऐसा देखते हैं कि बहुत से वैष्णव भाव में आके ऐसे जगाते हैं, ये गलत बात है। हाथ से से नहीं जगाना चाहिए। ताल पीट के कहाँ जगाते हैं, जहां प्राचीन काल में परदेश करते, प्रवास करते, सब करते, वहां घंटी जी ले जाना भूल जाते, घंटी नहीं होती, घंटी टूट जाती, कोई भी कारण होता कि जिस कारण से घंटनाद न हो सके, तो कोई ना कोई ढंग से प्रभु को सचेत करने के लिए घंटी की भावना से ऐसा करते थे, लेकिन अपने यहाँ ऐसे ताली बजा के नहीं उठाते हैं। आप ऐसा किसी सामान्य व्यक्ति के साथ भी करोगे ना, ए, उठो, तो वो गुस्सा हो जाएगा। ठाकुर जी की बात तो बहुत दूर रही, आप किसी को सहयोग भी नहीं कर सकते, ए, उठो, ऐसा सब नहीं होता। इसलिए मालूम पता नहीं, अब हम भी बहुत लोगों को देखते हैं ठाकुर जी के भोग सराने जाते हैं तब भी कहते हैं आओ जय आओ, अरे क्या ये क्या है, ऐसे किसी कोई आता है? ऐसे कोई नहीं आता है। मतलब चलो खा लो, ए जल्दी करो जल्दी करो, ऐसा ऐसा नहीं। ताली पीटना और ऐसे चुटकी बजाना ये असभ्यों के लक्षण है, ये सभ्य लक्षण है ही नहीं। तो इसलिए ऐसे कोई विधान नहीं है कि ऐसे ठाकुर जी को जगाना यूं करना। अभी कितने लोगों को आदत होती है चलती आरती में ऐसे पीछे खड़े होकर कर रहे होते हैं। अब उनकी भावना होती है हम टकोरा कर रहे हैं या घंटी कर रहे हैं, कुछ भी होती होगी उनकी भावना, तो वो क्या विचित्र लगता है। मतलब why are you clapping your hands, वैसे क्या जरूरत है अपने को करने की? नहीं, अरे एक छोटी सी घंटी होनी चाहिए। व्यवसाय आगतम तो देवानाम गमनार्थम तो रक्षसाम तस्मात् घंटाम प्रकुर्वीत। अरे घंटी जहां बजती है वहां देवता आते हैं और आसुरी शक्ति वहां से जाती है। तुम्हारे ऐसा ताली बजाने से कौन जाएगा और कौन आएगा? कोई नहीं आएगा जाएगा। ठाकुर जी भड़क जाएगा कि क्या बदतमीजी से उठा रहा है, ऐसे बोलो, ऐसे बोला जाता है क्या मेरे को? तो ऐसा बहुत चीजें हैं कि जो संप्रदाय में ध्यान देने की हैं। जो घंटी का कार्य, घंटी, घंटी के बहुत से प्रयोजन है। ब्रज भक्तों के चरणारविंद के नूपुरों की ध्वनि जो है गोपीजनों के, वो घंटी है। सारी ठाकुर जी जो रंभा रंभा के ठाकुर जी को जगाती हैं, उनके गायों के गले में घंटी है। यशोदा जी के जो, जो घंटी का जो कटिपेच है वो भी शुद्ध घंटी का नहीं है, वो घंटी वाला है, उसमें भी झालर है, उनके नूपुरों में भी झंकृति है, एक प्रकार की झंकार ध्वनि है। तो वो सब जो चीजें हैं उससे प्रभु जागते हैं कि अरे माँ जगाने आ गई, अरे गोपीजन जगाने आ गए, अरे श्री स्वामी जी जगा रहे हैं, अरे मेरी गौएं मुझे जगा रही हैं, गोप ग्वाल मुझे जगा रहे हैं। तो वो सब भावना आएंगी, ताली में कैसे आएगी मेरे को आप समझाओ। पर ये सब चीजें क्या है, बापा लोगों ने, बड़े बड़े भगवदियों ने जब परदेश किया, प्रवास किया, उन्होंने ब्रज यात्राएं की, जब संसाधन उपलब्ध नहीं होते थे तो वो भावना करते थे कि ये यही मेरी घंटी है, उससे आप जग जाओ। ऐसा ताली पीटना करना ये सब अपने यहाँ नहीं है। अपने यहाँ देखो कोई भी चीज में अपन लोग प्रसन्न होते हैं तो अपन क्या करते हैं, गोवर्धन नाथ की जैसे हाथ उठा के जय करते हैं अपन। बाहर वाले कोई चीज से प्रसन्न होते हैं तो क्या करते हैं, वाओ that's great, ओहो इट्स है, एक छोटे से इंटरवल को लेके बजानी है, ऐसा स्कूल की तरह टिंग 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 नहीं, टिंग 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 टिंग, अच्छा अच्छे ढंग से उसकी ध्वनि होनी चाहिए। और ठाकुर जी को ध्यान रखें, क्योंकि यहाँ कहा है प्रबोध्य श्री हरिम प्रेमना, प्रेम से जगाओ ठाकुर जी को। आओ जी भी करो तो धीरे से करो, आओ आओ ऐसे अच्छे ढंग से बोलो, आओ आओ ऐसे एकदम आदमी डर जाए क्या हुआ, कहां से कौन आया, मतलब ऐसा ऐसा नहीं। इसलिए मैंने कहा सेवा बहुत पेशेंटली करनी है, शांति से करनी है, इसमें कोई हड़बड़ाहट नहीं करनी, कोई समय नहीं चूक रहा है, जल्दी करो, जल्दी जगाओ, जल्दी मंगल भोग धरो, मत धरो, सबको जाने दो ऑफिस तो कॉलेज, फिर जो बचो घर में वो सेवा करो, नहीं बचो तो आचमन मुखवस्त्र कराए आची। अब यहाँ ये जो आचमन मुखवस्त्र आदि है ये मैं बाद में आचमन होने वाले हैं। प्रभु के मुखवस्त्र को भी यथास्थान सिंहासन पे पधराना, क्योंकि अपने यहाँ ठाकुर जी के गोपीनाथ जी कोई गलत उपदेश नहीं कर रहे हैं, वो उन सब चीजों की तैयारी। आचमन भी कोई ठंडे जल से थोड़ी होंगे, जैसे स्नान गर्म जल से होते हैं वैसे आचमन का जल भी ठाकुर जी का थोड़ा उष्णोदक किया जाता है, वो उष्णोदक से ही प्रभु के आचमन होते हैं। इसलिए यहाँ आचमन की व्यवस्था, मुखवस्त्र की व्यवस्था, ये सब करके ठाकुर जी के जगह बाद रात्रि के आभरण, मतलब रात्रि के आभरण कौन से हैं, जैसे श्याम स्वरूप में तो बड़ा नखवेसर है, छोटे छोटे कर्ण में जो भी कर्ण फूल धरे हैं, आड़ धरी है, बाख धरी है, एक आध लड़ श्रीमस्तक पे।
तो वो सब चीज ठीक करने, ठाकुर जी के तनिया ठीक करने, चरणारविंद की और श्रीहस्त की एक एक जो एकदम झीने मोती की अगर पहुंची या नूपुर जैसे धर के आप ओढ़े तो वो सब थोड़े ठीक करके मंगला के वस्त्र धरने, ओढ़नी ओढ़ानी अथवा जो समय ऋतु अनुसार पिछोड़ा चल, उपरणा चल रहा हो या आड़बंद चल रहा हो वो धराना, ये सब चीजें ठीक करना। और इसके बाद कह रहे हैं मंगल भोग, आरती और स्नान की विधि। मंगल भोग की विधि क्या है? मैं एक बार चाहूंगा कि मुझे bhaktisetu हवेली आप 102 103 से थोड़े ग्रंथ ग्रंथ के दर्शन एक बार कराएं, तो थोड़ा हम देखें कि हम अभी कहाँ तक पहुंचे हैं। तो हम 102 103 के आगे थोड़ा चले, देखो यहाँ चार तक दिया हुआ है, तो हम चार तक एक बार जाते हैं। क्वानैः तांबूलैसु जलेर यजेत ततो नीराजनम कार्यम मंगलम गीत वाद्यकैः और अभ्यंगोन्मर्दनै स्नानम गृह स्नान विधानता स्तुत्वा कलिंदजाम स्नाते कुर्या संप्रुंछनान शुकम। यहाँ पे और यहाँ पे आधा ही वाक्य दिया हुआ है, खैर 104 में तो, लेकिन चलो ठीक है, हम यहाँ तक तो पहले देखें। तो कह रहे हैं कि मंगल भोग में पकवान, ठौर मठड़ी आदि पकवान, ताजो माखन, सुमधुर ताजा जल समर्पे, ता पाछे भोग सराय के बीरा समर्पे, समयानुरूप वाद्य सहित मंगला के कीर्तन करें, पाछे मंगल आरती करें। मंगल आरती गोपाल की माई, अपन को मंगलम मंगलम ब्रजभूमि मंगलम मंगलम श्री नंद यशोदा नाम सुकीर्तन में तद रुचिरोत्संग सुलालित पालित रूपम, ये विज्ञप्ति का गान करते हुए मंगला की आरती करनी चाहिए। मंगला की आरती का आर्या, राजभोग आरती का आर्या, संध्या आरती का आर्या और शयन आरती का आर्या, और साथ में दो पलना, मतलब बृहद पलना की लीला प्रियंक पर्यंक शयनम और छोटी पलना की लीला लाल इति दोलिका मंच शयनम, ये सारी कृतियां प्रभु चरण श्री गुसाई जी की हैं। ठाकुर जी गुसाई जी की इस कृति से ही मंगला आरती नित्य करवाते हैं। तो मंगलम मंगलम ब्रज भूमि मंगलम करके और ठाकुर जी की मंगला आरती करनी। मंगल भोग में यहाँ खास गोरस का विधान और के ठौर मठड़ी वारा हो छुट्टी उससे, लेकिन विशेष करके तो माखन, मिश्री, दूध और दही की कटोरी, ये सब चीजें मंगल भोग में विशिष्ट बताई गई हैं। ठाकुर जी दूध के ऊपर पड़ने वाली मलाई में भी आप शर्करा मिश्रित, बूरा मिश्रित ऐसी मलाई भी आप आरोपते हैं। तो दूध धरना, मलाई धरना, माखन धरना, मिश्री की बूरा की कटोरी धरना, साथ में दही भोग धरना और इन समूह के साथ मठड़ी अचार की कटोरी भी धरना, ये सब विधान पकवान का भी हयंगवीन पकवान ही। और जब मंगल भोग सरे तब भी अपने यहाँ मंदिरों में हवेली में बीड़ा धरने का विधान है कि मंगल भोग में भी भोग सरे बाद पहले बीरा आते हैं, बीरा धर के आचमन और मुखवस्त्र होते हैं, मुखवस्त्र होके और फिर ठाकुर जी की मंगला आरती करनी है। तो कह रहे हैं ततो नीराजनम कार्यम मंगलम गीत वाद्य के ही। और फिर स्नान का प्रकार यहाँ बता रहे हैं कि अभ्यंगोन्मर्दन स्नानम गृह स्नान विधानता स्तुत्वा कलिंदजाम स्नाते कुर्यात संप्रोञ्छनान शुकम। सुगंधित तेल, आंवला, चंदन, केसर आदि समर्प के घर में स्नान करवे की शास्त्रीय विधान सो श्री यमुना जी की स्तुति करके प्रभु को स्नान करावे और ताप आछे अति कोमल सूती वस्त्र सो श्री अंग को पहुंचे। मतलब ठाकुर जी के अंग वस्त्र करने में जिस वस्त्र का प्रयोग होता है वो केवल कॉटन का नहीं होना चाहिए, अभी कॉटन में भी वो मलमल होना चाहिए। तो जो हम अंगवस्त्र ठाकुर जी का करते हैं, प्राय लोग क्या करते हैं, अच्छा वाटर सकिंग कॉटन ले लेते हैं। वो कॉटन क्या होता है, कॉटन हार्ड भी हो सकता है, हार्श भी हो सकता है, प्रभु को चुभे चुभे ऐसा भी हो सकता है। इसलिए जो ठाकुर जी को न चुभे न परिश्रम दे, ऐसे मलमल के वस्त्र से ही आच आचमन के बाद मुखवस्त्र का वस्त्र तैयार करना चाहिए और उसी मलमल से ठाकुर जी का स्नान का अंग वस्त्र जो होता है, हम अपने आप उसको अंग वस्त्र कहते हैं। अंग वस्त्र और मुख वस्त्र प्रायः बहुत सुंदर क्वालिटी के, बेस्ट एंड बेस्ट क्वालिटी के मलमल का होना चाहिए। तो उससे क्या होता है, finest of the most combed and mercerised cotton जो होता है, जो जो बिल्कुल अपने शरीर को स्पर्श करने पे सुख प्रदान करे, ऐसे मलमल के कपड़े से ही अंग वस्त्र और मुख वस्त्र प्रभु को करना चाहिए। और ये विशेष करके उत्सव पासव के हिसाब से भी आप यहाँ आज्ञा कर रहे हैं, रोज रोज अभ्यंग नहीं कराना है, रोज हमको कोई आंवला चंदन और वो जिसको हमारे यहाँ चमेली का तेल बोलते हैं, वो चमेली के तेल को ही पुष्टिमार्गीय भाषा में फुलेल बोलते हैं। फुलेल पहले फुलेल समर्पा जाता है, उस पे आंवला का लेप होता है और उसके बाद स्नान होने के बाद चंदन के लेप से स्नान होते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को ठाकुर जी का अभ्यंग कराना कहते हैं। और जिस दिन बहुत बड़े विशिष्ट उत्सव होते हैं उस दिन चंदन में केसर मिलाई जाती है, और जिस दिन केसर मिश्रित चंदन से प्रभु का अभ्यंग होता है उसको उबटना कहते हैं। अपने यहाँ उपटन में अपने ह्यूमन बॉडी की तरह हल्दी और बेसन का प्रयोग ठाकुर जी में नहीं करते, जबकि जो हल्दी और बेसन का प्रयोग शारीरिक अभ्यंग में किया जाता है चंदन के साथ, लेकिन प्रभु के उबटना में तो केवल चंदन जो होता है वो केसर मिश्रित ही होता है। तो केसर घोंट के जब हम चंदन में मिला के आंवला और फुलेल अर्थात चमेली के तेल के साथ ये टोटल अभ्यंग प्रभु को करें तो उसको उबटना कहते हैं। तो जिस दिन, अच्छा, बहुत सी प्रणालिकाओं में भावना ग्रंथ में लिखा होता है आज अभ्यंग दोहरो, दोहरो मतलब डबल। वो डबल का मतलब ऐसा नहीं होता कि एक बार ठाकुर जी को नवा लिया, वापस पकड़ के वापस एक बार नवा दिया। दोहरे का मतलब होता है ये उबटना के साथ केसर मिश्रित चंदन से ठाकुर जी को स्नान कराना, इसको कहते हैं उपटन कराना, दोहरो अभ्यंग, बराबर। तो उसमें केवल ऐसा नहीं होता है कि दो बार हो। तो पहले प्रभु को स्नान के आसन पे पधरा के, पहले अपन जैसे अपने शरीर को तेल मालिश करते हैं वैसे लाल लालन के स्वरूप को, बालकृष्ण लाल के स्वरूप को, नवनीत लाल के स्वरूप को, कोई भी गौर स्वरूप को पहले पाट पे, पीढ़ा पे पधरा के, अच्छा जो चकला होता है, जो चकला जिसपे हम पधरा के ठाकुर जी को स्नान कराते हैं, प्रायः वो अष्टकोणी होता है। वो अष्टकोणी जो चौतरा होता है, जो चकला होता है, उसका सांप्रदायिक शब्द है पीढ़ा। पीड़ा नहीं जो अपन एक दूसरे को देते रहते हैं वो नहीं, पीड़ा नहीं, पीढ़ा, बराबर। पीढ़ा पे अपन ठाकुर जी को पधराते हैं और फिर चार लोटी से स्नान होता है। चार लोटी चार वेदों के प्रतीकात्मक स्वरूप हैं। मंत्र क्यों नहीं बोले जाते? मंत्र इसलिए नहीं बोले जाते हैं क्योंकि साक्षात प्रभु को स्नान कराती हैं। तो जहां मूर्तिमंत श्रुति रूपा ऋषि रूपा गोपीजन सेवा में विराज रही हैं, वहां वाणी को क्या प्रयोजन है? तो यतो वाचो निवर्तन्ते अप्राप्य मनसा सह आनंदम ब्रह्मणो विद्वान। इसलिए अपने यहाँ की जो सेवा है वो मंत्र स्वयं भगवान श्री कृष्ण भी मूल बीज आप स्वयं हैं। इस और जिस दिन अभ्यंग स्नान हो, स्नान, फिर आंवला से स्नान, फिर चंदन से स्नान, और चतुर्विंश जो प्रधान उत्सव है संप्रदाय के, उनमें उबटना का भी क्रम होता है। तो केसर मिश्रित चंदन से स्नान और उसके बाद पुनश्च चार लोटी से शुद्धोदक स्नान होने के बाद नित्य का स्नान तो अभ्यंग वाले दिन भी होता है, इसलिए फिर चार लोटी से स्नान। ये स्नान होने के बाद प्रभु का अंगवस्त्र होता है। अंगवस्त्र के साथ प्रभु को गादी जी पे पधरा के और फिर श्रृंगार धराने, बीड़ा धरनो, आरसी दिखावनी, ऋतु कालानुसार सजावट धरनी, पाछे गावत बजावत धूप दीप आरती करती बिरिया, यदि निजन भक्त होए तो तिनको दर्शन कराने होए तो कराने, इत्यादि विधान जो है ये हम अब कल इसका चिंतन करेंगे, दर्शन करेंगे, क्योंकि कल बहुत बड़ा क्रम है सेवा में आगे चलने का। तो आज हमने, जैसे कल हमने अपने भगवदीय जीव को नवा के छोड़ दिया था, वैसे हम आज ठाकुर जी को भी स्नान करा के यहाँ पे गादी पे पधरा के रख रहे हैं भावना से, और कल हम आगे उनका वस्त्र श्रृंगार से उनको सुसज्जित करेंगे। तो विशेष करके घर घर की रीत अलग अलग है, सब जगह के लीला भावना, स्वरूप भावना, भाव भावना, सेवा क्रम जो है वो जुदे जुदे चल रहे हैं। तो वो क्यों चल रहे हैं? क्योंकि विशेषतश्चेद आज्ञा स्याद अंतःकरण गोचर, जिस समय पे जैसी हमारे पूर्वाचार्यों को, पूर्वजों को भगवद आज्ञा तत्त धाम में विराजमान भगवत स्वरूपों ने की, उस प्रकार से भी थोड़ा मॉडिफिकेशन सेवा के क्रम में आया है। आप लोग अपने अपने घरों में जो जिस भाव से जैसी भी सेवा कर रहे हो, यदि वो आपके गुरु आज्ञा से या आपके गुरु घर से सर्टिफाइड है, ऑथेंटिकेटेड है, तो it is well and good, वो आप बहुत अच्छी कर रहे हो, आप उसको भले ना बदलें। लेकिन गोपीनाथ प्रभु चरण जो विधान दे रहे हैं वो भी एक प्रकार का general universal global approach to pushtimargi Krishna सेवा का एक क्रम है और वो मूल क्रम है। तो यहाँ जो बातें होंगी वो बहुत ज्यादा क्लासिफाइड या उनको मतलब सिस्टमैटिकली नहीं बताया जाएगा, उनको एक सिस्टम के रूप में बताया जाएगा कि पहले जगते ही क्या करना है, कैसे जगाना है, क्या करना है, कहाँ पधराना है, कैसे उनको फिर क्या भोग धरना है, ऐसा ठोस ठोस विधान किया जाएगा। अब उसमें कोई पूछे कि फिर ये धर सकते हैं कि नहीं, वो धर सकते हैं कि नहीं, ये धरना चाहिए कि नहीं, वो धरना, आपको सब चीजों में आदि शब्द का प्रयोग कर दिया है कि आदि शब्द मतलब तुमको जैसा जो जहां जितना मिले, जितना भोग सरे बात तुम लोग सब ले सको, उतना वैसा वो प्रकार का विधान तुम सेवा में रख सकते हो। तो सेवा को सहज बना के रखो, सेवा को नित्य हो सके ऐसी रखो, सेवा को देश काल परिस्थिति और आपत्ति काल में भी प्रभु अपने द्वारा संसेव्यमान हो सके वैसी हमको सेवा के क्रम को रखना चाहिए। सेवा के क्रम को इतना ज्यादा अतिरंजित, एग्जैजरेटेड नहीं कर देना चाहिए कि जिससे हम खुद ही बाद में कंफ्यूज हो जाएं कि हाँ ये नहीं मिल रहा है अब कैसे करें, हाँ वो नहीं मिल रहा है हम कैसे करें। अब लोग पूछते हैं ठाकुर जी के दूध में इलायची रोज डालनी के नहीं, केसर रोज डालनी के नहीं, ये सब आपकी आदतों पर निर्भर करता है, आपको कैसा प्रसाद लेने की आदत है। प्रभु को तो जो अधिकस्य अधिकम फलम, अधिक से अधिक सुंदर करके धरोगे तो भी है, लेकिन फिर अगर रोज केसर डालोगे तो सादा दिन में और उत्सव में क्या फर्क मालूम पड़ेगा। भाई आज केसर मिश्रित ठाकुर जी दूध अरोगे हैं, आज हांडा जैसा कुछ अरोगे हैं, आज केसरी, आज की लोक भाषा में जिसको कहते हैं मसाला मिल्क, ठाकुर जी आज मसाला मिल्क अरोगे हैं, तो वो कैसा है मालूम पड़ेगा कि आज उत्सव है तो मालूम पड़ेगा। बाकी नित्य में तो बस केवल शर्करा खांड इसका जो प्रयोग होता है बस वही होता है। कोई हवेलियों में मंदिरों में रोज रोज हर समय के दूध में थोड़ी इलायची झोंक दी जाती है, नहीं होती। ठाकुर जी देखो गो रस का आनंद कब आएगा? अनफ्लेवर्ड, सिर्फ मीठा कीजिए, उसको रोज फ्लेवरिंग करोगे तो ठाकुर जी गाय के जो दूध का आनंद है वो नहीं ले पाएंगे, फिर इलायची इलायची का आनंद आएगा। इसलिए इलायची का प्रयोग रोज नहीं है, इलायची और केसर का प्रयोग उत्सव के दिन है, जिससे आज ठाकुर जी को भी मंगल भोग का कटोरा देख के लगे अरे वाह आज तो उत्सव है। अब आप क्या कहोगे, अरे नित्योत्सव नित्य सौख्य नित्य श्री मंगल, ठाकुर जी मां तो नित्य उत्सव छे। अरे नित्य उत्सव छे तो दोहरो नहीं करोगा ना, डबल श्रृंगार रोज कर, दोहरो नहीं करोगा, रोज अभ्यंग कर, नानी मर जाएगी सबन की।
होएगो नहीं कोई से कछु निभेगो नहीं, जितनो दियो है उतनो करो ना। सादा दूध भोग धरो, वहां में शक्कर पधराओ, गरम गरम धरो, तुम ले सको वैसो सुहातो तातो जैसा बताया। और, और जब कुछ एडिशन करना है तो देखो प्रणालिका में लिखा है आज छोटा बड़ा कोई उत्सव है, उत्सव है तो विशिष्ट कोई वस्तु अरोगाओ। तो मैं किसी को कोई चीज की कटौती करने को नहीं कह रहा हूं, लेकिन बढ़ोतरी तभी करो जब उत्सव के दिन उससे भी सुपर फाइन कुछ अरोगा, नहीं तो उत्सव के लिए कुछ छोड़ो। वर्ष भर में 125 बड़े दिन आते हैं, उनमें 24 प्रधान उत्सव आते हैं, और वो उत्सवों पे लगना चाहिए कि ठाकुर जी में उत्सव है। इसलिए हम भी देखो वल्लभ कुल रोज हमको क्या बताया है, सफेद कपड़ा पहन के जाओ। सफेद कपड़ा क्या है? श्वेत वर्ण, श्वेत रंग जो है निर्गुण भक्ति का। सफेद धोती उपरना, धोती बंडी पहन के बालक सब सेवा में जाते हैं। पर उत्सव धर बैठे श्री लक्ष्मण, सब बधाइयों में देख लो, रोज रोज लिखा है क्या केसर की धोती पहरे केसरी उपरना ओढ़े? रोज नहीं लिखा है, बधाई में लिखा है। क्यों? क्योंकि उस दिन आप केसरी रंगों में आओगे तो लगेगा कि आज उत्सव है। आप पीले रंग के वस्त्र पहनोगे तो लगेगा प्रस्ताव है। आप अगर सादा श्वेत वस्त्र पहनोगे तो लगेगा नित्य की सेवा का समय है। तो ये चीजों का विवेक भी रखना चाहिए, क्या पहन के सेवा में जाना। अब बड़े बड़े उत्सव के दिन है, डार्क डार्क नीले काले ऐसे शेड पहन के सेवा में चले गए, क्या जरूरत है? अरे अमावस्या है, आप खूब काली साड़ी पहनो, आज आज कोयली वस्त्र लिखे आप खूब काली साड़ी पहनो, पर नित्य में भी ठाकुर जी के आगे थोड़े मांगलिक रंग के वस्त्र परिधान पहन के सेवा में जाओ। और जिस दिन उत्सव है उस दिन जरी की साड़ी पहन के जाओ, जरी की चनिया चोली पहन के जाओ, तो गोटा लगी हुई जिसको जरी के सोनेरी रूपेरी गोट हो जिसमें, ऐसी वस्तु पहन के जाओ। अपने सांप्रदायिक वेशभूषा परिवेश से भी ठाकुर जी को भी पता चलना चाहिए कि आज मेरे, मेरे क्रम में, आज सेवा क्रम में आज उत्सव है, आज बड़ा दिन है, आज सादा नित्य का नित्यवत सेवा प्रकार है। तो ये सब चीजों का आनंद अपने साथ भी आना चाहिए। खाली ठाकुर जी की ओढ़नी देख के नहीं खबर पड़ना चाहिए कि उत्सव है, तुम्हारी साड़ी देख के भी पता चलना चाहिए, तुम्हारी वेशभूषा देख के पता चलना चाहिए उत्सव है। तो मनाना तो तुमको है, उत्सव मानेगा कौन, वर्षोत्सव मानेगा कौन, महामहोत्सव मानेगा कौन? वो मानना और जानना तो हमको है। प्रभु को तो दो लड़ुआ अधकी अरोगने, और क्या आनंद है वहां। तो, तो ये सब छोटी छोटी चीजें ही सेवा में, नित्य की सेवा और उत्सव की सेवा, महोत्सव की सेवा, वर्षोत्सव की सेवा, ऋतुकाल के अनुसार सेवा, ये सब चीजों में लाती है। इसलिए जब वैष्णव हमको प्रश्न करते हैं तो हम भी एक सा उत्तर देते हैं, आपके पास जो पदार्थ हो उनसे आप सेवा कीजिए। यथोपमिलितोपचार द्रव्य ही कृष्ण संसेव्य, आपके पास जो उपचार मिले आप उससे सेवा करिए। सेवा भावपूर्वक करिए, सेवा प्रेम पूर्वक करिए, सेवा निष्ठा से करिए, स्वधर्म जान के कीजिए। तेरा धर्म मेरा धर्म, अरे मारो तो मंगलानुज नियम चले, तू पोड़ावी ले जे, अरे तू जगावी ने जा, अरे तू आम करने जा, ऐसा किसी पे थोपो मत। जो मांगे उसको सेवा दो, जो नहीं मांगे उसको जाने।
आओ आओ, इतना भी बुलाने की जरूरत नहीं है। संस्कार देने के भी समय होते हैं। अब वो समय चला गया, असंस्कृत है। जब प्रभु को उसको निरुद्ध करना होगा, प्रभु स्वयं कृपा करके करेंगे। ब्रह्मास्मि हो जाओगे तो दासोहम कब करोगे? तो हम ब्रह्मास्मि मत बनो, दासोहम में रहो। इसी के साथ आश्रय के पद का मैं आग्रह करता हूं। दृढ़ न चरणन केरो भरोसो, दृढ़ न चरणन केरो, श्री वल्लभ नख चंद्र छटा बिन, सब युग मांझ अंधेरो भरोसो, दृढ़ न चरणन केरो। साधन और नहीं या कली में, जासो होय निबेरो। सूर कहा कहे द्विविध अंधरो, बिना मोल को चेरो भरोसो, दृढ़ न चरणन केरो भरोसो। श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, श्री वल्लभाधीश की जय, श्री गुसाई जी परम दयाल की जय, आज के आनंद की जय।